है गाईज दिस दे नेतिश फ्रम टेक्टॉट वेलकम बैक टू ए न्यू वीडियो और इस वीडियो में बात करेंगे है रियल मी यू वाई में उसके बाद आप लोगों को क्या बग्स यहां पर देखने को मलते लिटरली मुझे तो कोई बग्स देखने को नहीं मिला पर इतने मेरे को कमेंट आ रहे हैं कि बाए हमें बहुत जादा बग्स देखने को मिल रहे हैं तो उसी के ओपर एक तो गाइज मेरे हाथ में है realme 2 pro about phone check कर लें realme 2 pro devices है और I'm sorry friends आपको मेरी यहां पर यह जो screen brick मिल रहे होगी आपको पता है पूरे इंडिया में lockdown है यहां तक की मेरे यहां पर भी service center बन है तो मैं service center नहीं जा पाया और इस screen को repair नहीं करवा पाया लेकिन जब भी service center open होगा जाकर के इसको यहां पर से replace करवा लूँगा और नहीं यहां पर touch दिल वा लूँगा तो I'm sorry अगर आपको कोई video यहां पर थोड़ी funny या making type की लगे तो literally friends सबसे पहले bugs की बात करने से पहले बात ही कर लें इस wallpaper की आप सब लोग comment कर रहे हैं भाई wallpaper बता दे तो भाई मैं आपको बता दूँ telegram group join कर लें link description में है जाकर के join कर लें और join करने के बाद आपको बता दूँ friends यहां पर आपको जाना है इसमें और मुझे personally message कर देना बट चलिए करते हैं बात bugs की तो realme 2 pro में मैंने realme UI 1.0 को install कर लिया है और बहुत easy method था बट डाटा सारा का सारा चला गया है इस वीडियो को ध्यान में देखना अगर आप अपने realme 2 pro को update करते हो तो आपका पूरा का पूरा data चला जाएगा यहां पर beta updates में उसके बाद friends pictures capture कर लूँ तो देखिए यह रही pictures capture हो गई आप लोगों को pictures capture back camera से भी अच्छी आ रही है front camera open करो तो मेरा front camera यहां पर बहुत ही perfect तरीके से work कर रहा है और picture भी यहां पर आ रही है लेकिन front camera quality बिलकुल बेकार हो चुकी है full review आने वाला है front camera का पूरे camera का after realme UI update तो उस video के ल आप देखिए बहुत ही perfectly तरीके से काम कर रहे हैं कोई इशू मुझे देखने को नहीं मिल रहा आप friends बात करें इसको आपको fix कैसे करना है जो भी bugs आप लोगों के notification पैनल में है आपको horoscope work नहीं कर रहा तो friends आपको बता दूँ अगर आपके mobile phone में data है तो उसका जलदी जाक आपके backup बना लें backup बना इनके बाद आपको क्या करना है आपको simply से जाना है अपनी setting open करके additional setting में और backup and reset के option में जाकर करके erase all data एक बार अपने mobile phone को reset करना है मैं आपको 100% guarantee के साथ बोलता हूँ कि आपका जो भी bugs है वो पूरा solution हो जाएगा realme UI update कर अगर आपने कर लिया है आ आपको camera open नहीं और आपका notification पाल अच्छे से वर्क नहीं कर रहा बैग एसस काम नहीं कर रहे कीवोड काम नहीं कर रहा कोई issue मुझे देखने को नहीं मिल रहा क्योंकि मैंने अपना data delete कर वाय था भाई जब update किया था बट अगर आप भी अपने devices को perfectly तरीके से वर्क करना चा बट एक इशू आप लोगों को देखने को मिलता है वो रहा battery draining का issue वो next update में ही अब ठेक होगा स्वाई होगा आपको वीडियो पसंद आ होगा मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक किया चैनल को सब्सक्राइबर के बैल आइकन प्रस कर लेना फ्र